Hello friends, welcome to technical tuner. दोस्तों, आज इस वीडियो में itel P55 5G के बारे में इसका जो कैमरा है डिटेल्स में बताने वाला हूँ। कैमरा में क्या क्या आपको फीचर्स मिलता है, कैमरा का जो Picture quality है, video quality है, उसके ऊपर में एक डिटेल से मैं एक वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा, क्योंकि एक साथ में डालूंगा तो बहुत बड़ा लेंदी हो जाएगा ये। तो यहाँ पे आपको कैमरा में क्या क्या मिलता है और अपडेट करने के बाद क्या इंप्रूवमेंट हुआ वो चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो जो अपडेट आया था इसके पहले वीडियो में मैंने बताया, आने के बाद कैमरा में ऐसा कोई भी लिखा नहीं था कि Picture quality इंप्रूव होगा या video quality इंप्रूव होगा, लेकिन मैं ये फील कर रहा हूँ कि Picture quality में इंप्रूव हुआ है। कहाँ कहाँ आपका जो नाइट में जो पिक्चर आप लेते हैं वहाँ पे नॉइज में आपका रिडक्शन यहाँ पे आया है। जो Picture quality में एक शार्पनेस बहुत ज़्यादा रहता था पहले, वो थोड़ा कंट्रोल आया है। तो ये सब चीज़ है, जो इसका जो खामियां जो था वो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं फिलअप किया गया है, लेकिन कहीं पे ये डॉक्यूमेंटेड नहीं है, ठीक है। जो मुझे फील हुआ वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। तो यहाँ पे सीधा कैमरा पे चलते हैं और आपको क्या-क्या फीचर्स मिल जाता है मैं आपको पहले यहाँ पे दिखाता हूँ। कैमरा में भर भर के फीचर्स यहाँ पे है, कहीं पे भी कोई भी कमी नहीं दिया गया है। विद इन टेन थाउजेंड फ़ोन में इस टाइप का uh, जो ऑप्शन जो दिया गया है, मुझे नहीं लगता किसी और मोबाइल में है, I think. तो यहाँ पे स्टार्टिंग से चालू करते हैं। ओपन करते ही आपको एआई कैमरा बाय डिफॉल्ट यहाँ पे आप, आपको एक मिल जाता है, ठीक है। वैसे एआई को आप ऊपर से एनेबल डिसेबल कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इसको आप डिसेबल रखिए। रीज़न ये है कि जब भी आप इसको ऑन करते हैं तो कलर बहुत ज़्यादा ओवर सैचुरेटेड टाइप का हो जाता है, अननेचुरल लगता है। तो अगर आप कुछ कुछ सेगमेंट लगता है कि आपको कि कलरफुल पिक्चर होना चाहिए तो उस केस में आप इसको ऑन कर सकते हैं, नहीं तो बाय डिफॉल्ट आप इसको ऑफ ही रखिए। आपका ब्यूटी, ब्यूटी मोड में आपको यहाँ पे क्लिक करने के बाद नीचे में आपको ऑब्वियसली बहुत सारा पैरामीटर आपको मिल जाता है, slim body, slim head, slim shoulder, इस टाइप का बहुत सारा मिल जाता है। फिर आप क्लिक करते हैं तो नीचे में जब क्लिक करेंगे तो आपको नीचे में smoothness, skin, skin face, skin colour, ये सब आपको ऑप्शन आपको मिल जाता है, ठीक है। और फिर पोर्ट्रेट में आते हैं। पोर्ट्रेट में आपको यहाँ पे बीच में जब क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारा ऑप्शन आपको मिलेगा, ठीक है। ये बहुत मस्त मस्त ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। जब मैं पिक्चर अपलोड करके आपको दिखाऊंगा तभी जाके आपको पता चलेगा, ठीक है। तो कुछ कुछ मैं आपको दिखा दूंगा वैसे। अब आते हैं मोर में। मोर में आपको बहुत सारा ऑप्शन आपको मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर जैसे शॉर्ट्स वीडियो, स्लो मोशन का आपको ऑप्शन मिलता है, time lapse, super night, air shots, pro mode, dual video mode, जो कि इस सेगमेंट में नहीं मिलता डुअल वीडियो, ठीक है। पैनोरमा, डॉक्यूमेंट और स्काई शॉप। तो यहाँ पे जो तीन चीज बहुत बढ़िया दिया गया है, एक है एयर शॉट, डुअल वीडियो और स्काई शॉप। स्काई शॉप ऐसा एक चीज है कि जब आप कोई भी पिक्चर जब आउटडोर में आप लेते हैं, स्काई का पिक्चर लेते हैं, उसको आप इमीडिएटली एडिट कर सकते हैं। एडिट मतलब बाय डिफॉल्ट वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। बहुत सारा आपको ऑप्शन मिल जाता है, इसको जब आप क्लिक करेंगे तो आपको बहुत टाइप का आ, मिल जाता है कि स्काई किस टाइप का होना चाहिए आपके हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पे मोर में फिर से जाते हैं, शॉर्ट्स वीडियो का ऑप्शन मिलता है, तो एक एक करके मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। शॉर्ट्स वीडियो में आप बहुत टाइप का पिक्चर को मतलब वीडियो को आप शूट कर सकते हैं, छोटा छोटा वीडियो जो रील्स बनाने के लिए उस टाइप को आपको यहाँ पे मिल जाता है। फॉर इंस्टेंट अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ इस पे, ओके, तो इस टाइप का बहुत सारा आपको ऑप्शन मिल जाता है दोस्तों, मस्त मस्त ऑप्शन आपको मिल जाता है यहाँ पे। आ, अब आते हैं स्लो मोशन वीडियो में। स्लो मोशन में आपको 120 ट्वेंटी एफपीएस का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, 240 एफपीएस का ऑप्शन आपको मिल जाता है। इसके बाद 960 का ऑप्शन यहाँ पे नहीं आता है, लेकिन एक चीज़ बता दूं, स्लो मोशन इसका काफ़ी अच्छा आता है, कोई आपको इसमें प्रॉब्लम नहीं मिलेगा, ठीक है। अब आते हैं फिर से मोर में, और यहाँ पे टाइम लैप्स में यहाँ पे अलग से कुछ दिखाने लायक है, लेकिन फिर भी आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। आपको यहाँ पे ऑटो मोड मिल जाता है और मैनुअल मोड मिल जाता है कि कितना एक्स में आपको आ, फास्ट में आपको आ, फ्रेम को कैप्चर करना है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट मोड में, आपका सुपर नाइट पिक्चर में आपको अगर एआई कैमरा को ऑन करते हैं तो सुपर नाइट ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है, आपको ऑप्शन दिखाता है, आप वहीं पे उसको ऑन कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको बाय डिफॉल्ट यहाँ से ऑन कर सकते हैं। एआर शॉट, एआर शॉट बहुत बढ़िया चीज़ है। मैं यहाँ पे फ्रंट फेस कैमरा को ऑन करके दिखाता हूँ, तब जाके आपको पता चलेगा। ये देखिए, ये है एआर शॉट, ठीक है। आ, बहुत टाइप का आप यहाँ पे आ, पिक्चर को एडिट कर सकते हैं, इमीडिएटली वीडियो को भी आप यहाँ पे बना सकते हैं, अपने हिसाब से रील्स बना सकते हैं। बच्चों को ये बहुत अच्छा पसंद आएगा और मेरा फेवरेट ये वाला है, आ, मेरा बेटा का फेवरेट ये वाला है, ठीक है। और आपको बहुत सारा मिल जाता है, मेंढक टाइप का मिल जाता है, तो बच्चे जो हैं बहुत एंजॉय करने वाले हैं इस फ़ोन को लेकर, और आप भी कहीं ना कहीं इसको एंजॉय करेंगे। देखिए मैं जैसे बोल रहा हूँ, इस एनिमल का मुंह भी उतना ही वो खुलेगा, तो इतना अच्छे से इसका एआई प्रोग्राम्ड है और बहुत बढ़िया काम करता है ये वाला। ये देखिए बहुत सारा आपको ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है, आपको स्केलेटन का ऑप्शन मिल जाता है। अब आते हैं यहाँ पे डुअल वीडियो में। डुअल वीडियो में देखिए ये ऑप्शन इस सेगमेंट में बहुत जगह मिसिंग रहता है। जब आप कोई यूट्यूब वीडियो बना रहे हैं या कुछ व्लॉगिंग कर रहे हैं तो ये जो मोड है काफ़ी आपको हेल्प करता है। यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं कि फ्रंट और रियर किस टाइप का वीडियो ये कैसा कैप्चर करेगा। जैसे मैं फिर से क्लिक करता हूँ तो इस टाइप का है। और अगर आप प्रायोरिटी को भी चेंज कर सकते हैं कि कौन सा पिक्चर बड़ा दिखना चाहिए, कौन सा पिक्चर छोटा दिखना चाहिए, उस हिसाब से भी ये चेंज होता रहेगा कुछ इस तरह से, ठीक है। पैनोरमा मोड आपको मिल जाता है, डॉक्यूमेंट का एक मोड मिल जाता है आपको यहाँ पे, जहाँ पे कोई भी डॉक्यूमेंट को आप यहाँ पे जैसे ये येलो लाइन आप देख रहे हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट अगर सामने रहता है तो इसको वो पर्टिकुलरली उसी टेक्स्ट को वो कैप्चर कर लेगा।
अब दोस्तों ऊपर में आपको एक एडिट ऑप्शन मिल जाता है। एडिट ऑप्शन में बहुत सारा आपको ऑप्शन यहाँ पे अंदर में मिलता है, जो कि मैं बाहर लेकर आया, ऑलरेडी लेकर आ गया हूँ, इसीलिए और कुछ नहीं दिखा रहा है। जैसे इस तरह टाइप का आप लेके अगर आप यहाँ पे लेना चाहते हैं तो जैसे देखिए ऐसा आ गया ये वाला, तो ये वाला चीज़ जो मेन जो स्क्रीन है वहाँ पर भी आप ला सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे दिखाते हैं फिल्म मोड क्या है। फिल्म मोड में बेसिकली आप जैसे छोटा-छोटा वीडियो को एक साथ में ज्वाइंट करके आप एक ट्रांजिशन सुंदर सा दे के, म्यूजिक ऑलरेडी इसमें इनबिल्ड है और वो एक वीडियो बना देगा, जो कि हो काफ़ी बार होता है कि यूट्यूब वीडियो का स्टार्टिंग में रहता है डेमो दिखाने के लिए, या कोई भी आप रील्स बना रहे हैं उसमें बहुत आपको हेल्प मिलता है। जैसे फॉर एग्जांपल इसको प्ले करता हूँ तो यहाँ पे देखिएगा बहुत सारा सेगमेंट्स में वीडियो ये क्लिक करेगा, फिर ज्वाइंट करके एक होलसम एक वीडियो आपको बना के देगा। तो ये सब चीज़ इसका जो आउटपुट है मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ला के दिखाऊंगा, क्योंकि ये सब रिकॉर्डिंग करने में बहुत टाइम लग जाएगा और वीडियो भी फालतू में बहुत बड़ा हो जाएगा। अब, अब वीडियो में क्या है कि इसके अपडेट आने के पहले वीडियो का जो क्वालिटी था आ, वो उतना अच्छा नहीं था, लेकिन वीडियो अपडेट होने के बाद वीडियो का क्वालिटी काफ़ी अच्छा भी यहाँ पे हो गया है। वीडियो में आपको स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन यहाँ पे मिसिंग है, लेकिन सिक्सटी फ्रेम पर सेकंड में अगर आप रिकॉर्ड करते हैं इसको तो आपको काफ़ी एक स्टेबलाइजेशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। स्मूथनेस रहता है वीडियो में, इसलिए आपको स्टेबलाइजेशन भी थोड़ा मिल जाएगा। तो स्टेबिलिटी में अगर आप सोच रहे हैं कि एक वीडियो में स्टेबलाइजेशन मुझे ज़बरदस्त चाहिए, तो ये फ़ोन में भाई ये चीज़ मिसिंग है। जो सबसे खास मुझे एक चीज़ लगा, डीएसएलआर इफेक्ट के लिए आपको बोके मोड आपको यहाँ पे एक मिलता है, ठीक है। बोके मोड के लिए फोकस जो है आप इसको चेंज कर सकते हैं, मतलब जो पर्सन जो सामने खड़ा रहेगा सिर्फ उसी को फोकस करेगा और जो बैक साइड है उसको टोटली ब्लर आउट कर देगा। तो ये इफेक्ट जो है डीएसएलआर इफेक्ट इसको कहते हैं। तो ये ऑप्शन आपको मिल जाता है। मैं जो फोन से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ वो है Realme X seven Max five G। इसका प्राइस था ट्वेंटी सेवन थाउजेंड जब मैंने लिया था, और इसमें मुझे ये ऑप्शन मिला था। तो एटीन थाउजेंड एबव फोन में ये ऑप्शन दिया जाता है। यहाँ पे तो आपको विद इन टेन थाउजेंड में ये ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, तो काफ़ी ज़बरदस्त चीज़ है यहाँ पे। अब दोस्तों फ्रंट कैमरा का मैं बात करता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे देखिए फ्रंट कैमरा जब आप ऑन करते हैं तो आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पे कुछ कुछ ऑप्शन ऐड हो जाता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं मोर में जाता हूँ यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे वाइड सेल्फी आपको मिलता है। ये वाइड सेल्फी बेसिकली क्या है, एक one kind of panorama mode है, ठीक है। आ, मतलब ऐसा तो नहीं सामने कुछ अलग से कुछ इस, इस यहाँ पे कुछ लेंस दिया गया है, लेकिन इसको आप as a wide software type का वाइड आप कैमरा यहाँ पे बोल सकते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छा चीज़ है, बहुत वाइड रेंज में ये पिक्चर लेता है। और बाकी का भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि सामने कैमरा ऑन करके भी आप फिल्म मोड को ऑन कर सकते हैं, वीडियो को आप चला सकते हैं। फ्रंट में आपको one zero eight zero thirty frame per second का ऑप्शन मिलता है और टू के थर्टी फ्रेम का मिलता है, सिक्सटी फ्रेम का यहाँ पे ऑप्शन मिसिंग है। ए आई कैम में सिमिलरली वैसे ही है। और यहाँ पे ए आई कैम में एक चीज़ आप देखेंगे यहाँ पे कि आप इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं इंस्टेंट केस में, ठीक है, जैसे जूम इन जूम आउट इस टाइप का। ब्यूटी मोड में भी सेम है जैसे कि बैक साइड में था। पोर्ट्रेट मोड में, मोड में मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये जो ऑप्शन जो है यहाँ पे बहुत टाइप का ऑप्शन आपको मिल जाता है, जैसे, जैसे कि ट्री शेडो जो है यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, अब देखिए वीडियो कैसे प्रोसेस होगा। ये देखिए मैंने वीडियो ये सब जो ट्री का जो शेडो है, मैंने ये मेरा तो यहाँ पे नहीं है, इंडोर में मैं कैप्चर कर रहा हूँ यहाँ पे, तो देखिए कितना अच्छे से ये इंस्टेंटली इसको एडिट करता है। तो मैं दूसरा एक इफेक्ट लेता हूँ, वहाँ पर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे प्रोफाइल, प्रोफाइल पिक्चर में क्या होता है कि पासपोर्ट पिक्चर आपको बनाना है, बैकग्राउंड सिंगल कलर का चाहिए, तो वो ऑप्शन भी यहाँ पे अवेलेबल है। मैं यहाँ पर भी इसको क्लिक करता हूँ, तो अभी आप देखिए, देखिए कितना अच्छे से ये निखर के आया है पिक्चर, ठीक है। तो और एक इफेक्ट मैं आपको दिखा देता हूँ जो फॉर्मल है, फिर मोनो बैकग्राउंड है। मोनो बैकग्राउंड मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, ये देखिए। तो यहाँ पे क्या है कि जो सामने ऑब्जेक्ट है वही सिर्फ कलरफुल है, बाकी का जो ब्लैक बैक साइड जो है वो टोटली मोनो इफेक्ट है, मतलब ब्लैक है बेसिकली, ब्लैक एंड व्हाइट। तो कुछ पिक्चर मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे दिवाली का टाइम में मैंने ये पिक्चर लिया था और ये अपडेट होने के बाद ये पिक्चर था, तो आप देख सकते हैं कि डिटेल कितना बढ़िया सा ये लिया है। तो इस प्राइस रेंज में इस टाइप का क्वालिटी मिलना बहुत ही मुश्किल है दोस्तों। तो Picture quality में आ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छा है। जिनको लगता है कि फ़ोन में Picture quality में प्रॉब्लम है तो भाई वो गलत है। इस प्राइस में तो काफ़ी अच्छा आपको क्वालिटी मिल जाता है। आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया सा ये पिक्चर लिया है। नाइट का टाइम है, कोई भी फ्लैश मैंने यहाँ पे नहीं यूज़ किया है यहाँ पे, आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर आ, कुछ पिक्चर मैं यहाँ पर भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए डिटेल जो ये पिक्चर क्वालिटी जो इसका है, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लिया है क्वालिटी। और कुछ पिक्चर दिखा देता हूँ आपको मैं इंस्टेंट बेसिस में। ये देखिए, ये फ्रंट कैमरा से लिया गया है। तो Picture quality में भाई इस प्राइस रेंज में कोई भी इशू नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों इसके बाद जो वीडियो आने वाला है वो टोटल एक सिंपल वीडियो रहेगा, जिसमें सिर्फ बैक टू बैक पिक्चर्स रहेंगे, वीडियो रहेंगे। आप वहां से आप जज कर सकते हो। मैं नीचे लिख भी दूंगा कि कौन सा सिचुएशन में पिक्चर को लिया गया है, तो वो वीडियो देखना मत भूलिएगा दोस्तों। और फ़ोन बहुत मस्त है दोस्तों, अगर आप सोच रहे हैं कि फ़ोन लेना है तो बिंदास ले लीजिए। यहाँ पे कि कोई एक पॉइंट ऐसा भी बिल्कुल भी नहीं है कि आपको डिसीजन को आपको रोक देगा कि भाई तुम ये पॉइंट इस पॉइंट के लिए मत लो। तो फ़ोन बहुत अच्छा है, फ़ोन को परचेज कीजिए और एंजॉय कीजिए। Thanks for watching Technical Tuner and keep watching Technical Tuner.